सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा निव चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुच जाएं मन्षपर द्राचसीन हमारे पूर्वाक मंतरी द्राश्ट दे смट्र जी का हर्दा की गेहराइब के सक हम सबस्क्राइब करते हैं ढुरवननन ना जी का बहुद बहुत बहुत भागाणеся z Bellino ग्रेडिन जी का बहुत 1 जीन जी का बहुत बहुत भागैज गेजिन का भी अ मैगेश कुमार धी कमरी दी उनका भी बहुत भागाण्वाण डॉहारquito उनका भी बहुत भुदार्ण वियुक्त करती है सबीका विनंदन करती है वह बहुत भुदार्ण देख्यों वियुक्त करती है विटार। नज़ाई है उन विद्धों की जो इसकूल नहीं जा पाते हैं वो की जो हुट शीक्टा नहीं पापाते हैं उनको शिच्चा बिलाने की लड़ाई है उन अब प्रफिर दार में के लिए जो कि आगर राट में कुछ हो जाता है तो नहीं आ रहा हैновार जाए नुट है वह भी थे करो यार बहुत भूद थनवाद तभी का चॉलाने वोरंबी टी गरगर मैं कुछ आली होगी राश तपाका आएगा ऽुल्ती की उर्म टाके ती गरगरमे कुछ आली होगी राश तपाका आएगा एक सेर के साथ अपने राष्ट्ति अद्धिक जी को बुलाना चाहूंगा, कै वतन के नाम पर मिड़ जाना इनकी सान है, ये समजबादी है, समाजबाद इनकी पहचान है, बहुत बहुत धनिवाद आप सब काँ, बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी भ्रवन अंजी महराज उनकी त्याग और तबस्या के वज़े से और उनकी लगातार परिश्रम की महनद से ये इतनी बड़ी संसा खड़ी है मैं सबसे पहले त्याग मूर्ती स्वामी भ्रवन अंजी महराज जी को पड़ाम करकर के उनको मैं याद भी करता हूँ उनके प्रयासों से ही नजाने कितने लोगों को इस संसा में पढ़ने का और आगे बढ़ने का मौका मिला होगा हमारे मंच पर उपस्थित आदरी रामाधार सिंग जी मंच पर उपस्थित आदरी चौदरी घुराम लोदी जी पूर विधायक डॉक्टर अम्रीज कुमारी जी अनिला हिरवार पूर विधायक जी पूर विधायक गैरती ननुरागी जी राम किस्विंजी शीमती चंदर कांता लोदी जी जमीर राठवी शायर साहब यशेन राजपू जी पुस्पेंद यादर जी यहाँ पर समाजवादी पार्टी के उपसे सत्वाल और हमारे अम्बिडकर भाईनी प्रदेश के अध्यक्ष उपसेत बड़ी संक्या में समाजवादी साथी जो मंच पर उपसेत हैं सभी पदादिकारी गड़ इस चुनावी जनसवा में उपसेत हमारे सभी आदरी किसान भाई बड़ी संक्या में नौजमान साथी पतकार बंदूओ मैं सबसे पहले यहां की जनता का बहुत बहुत धनिवाद और आबहार पिकट करना चाता हूँ मैं जो सौसा देख रहा हूँ यह जो जो सौसा दिखाई दे रहा है यह बदलाब का उस्वा है यह लोग वो हैं जो परिवर्थन चाते हैं यह वो लोग हैं जो उत्तपरेस को देखना चाते हैं कि खुशाली के रास्ते पर जाए मैं अभी जहासी के एक करकम में शामिल होकर के आया हूँ जहासी होकर के आपके बीच में पहुचा हूँ जहासी के लोग तो जहासे में नहीं फसने वाले जहासी के लोगों ने तो एलान कर दिया है कि अब वो जहासे में फसने वाले नहीं है बताओ यहां के लोग कहीं आप लोग भाती जन्ता पार्टी के जहासे में तो नहीं आ जाओगे इदर बुन्दिल खन के लोगों ने जितना समर्थन भाती जनता पार्टी को दिया इतना समर्थन गवी पिल रहे था हूँ रोधे का चुनाव राहो सत्रे के चुनाव राहो उन्निस का चुनाव राहो इतना समर्थन भाती जनता पार्टी को को भी नहीं मिल सकता था जितना है लेकिन इस वार जो उस्वार जोस दिखाई दे रहा है बुन्देल खन में ये बुंदेल खंड के लोगों को पास है कि इस वार भारती जनता पार्टी का हमेशा के लिए दरवाजा बंद हो जाएगा सोचो कभी कि डेवल इंजन की सहकार ने आपको क्या दिया यहां तो बड़ी संख्या में पड़े लिखे लोग होंगे हमें नوجवान भी दिखाई दे रहे हैं किसान भाई आप तो नहीं भूल गए कि ये बीजे पी के लोग हैं जिनोंने का था कि किसानों की आए दोगुनी हो जाएगी बताओ किसान भाई ओ आए दोगुनी हो गई किसी फसल की अगर कीमत दे पाई हो सरकार तो पताओ फसल की कीमत मिल गई के नहीं मिले और अन्ना जानवर की समस्या मादा आए आए अन्ना जानवर के लिए ख़़गे हैं जब जब बादमों के मसरी यहां बुन्देल खंड आए वो यही कहके गए के बुन्देल खंड की सब समस्याओं का समादान हो जाएगा और यहां की जनता ने भरपूर बोड़ दिया बताओ भरपूर समर्थन मिला उन्हें के नहीं मिला आज जब पीशे मुर करके देखो तो बताओ इन्होंने आप से जूट बोला क्या नहीं बोला इनके नेताओं के आशड याद कीजिए अगर इनका कोई छोटा नेता है तो छोटा जूट बोला है और अगर बड़ा नेता है तो बड़ा जूट बोला है और जो सबसे बड़ा नेता है वो सबसे बड़ा जूट बोला है बताओ आपके साथ जूट बोला गया क्या नहीं बोला गया और मुझे लगता है कि असली सर्प्राइज अगर कहीं होने वाला है तो बुन्देल खंड में होने वाला है चमतकार होने वाला है के नहीं बुन्देल खंड में जवार बदलाब का चमतकार होना है के नहीं होना है ये लोग कहते हैं के गर्मी बहुत हो गई है गर्मी उतार देंगे सुना भासर के नहीं सुना उनका और जब से पहले चेरण का चुनाव पड़ा है बोट पहले चेरण का जिस्त में बोट पड़ गया इनके नेता कारगता ठंडे पड़ गए है और हमें ये समर्थन बता रहा है कि इस बार जब बुंदेल खंड में बोट पड़ेगा तो भारती जन्ता पार्टी के नेता सुन हो जाएंगे यहां पर बिग्यापन तो मैं नहीं देख रहा हूँ बड़े बड़े नौकरी और रोजगार के लेकिन लख्णव और दिल्ली में बिग्यापन बड़े बड़े लगे हुए है कि नौजवानों को नौकरी मिल गई है यहां नौजवान बुंदेल खंड के पड़े लिखे हैं हमें दिखाई दे रहे हैं बताओ नौजवानों आपके भविस के साथ खिलवाल हो गई के नहीं हो गई और यह B.E.T. T.E.T. वाले यह तक्ती लेकर के घूम रहें कितने दिनों से बताओ कितनी बार ग्यापन देना पड़ा आपको ग्यापन दिये के नहीं दिये क्या मिला आपको इनकी सरकार में हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो पढ़ लिया के नहीं पढ़ लिया बताओ यह सामिल किया के नहीं किया हमने इसलिए यह नौजवान B.E.T. T.E.T. वाले हैं पिछले कितने वर्सों से इंतजार कर रहे थे के नहीं नौकरी मिल जाएगी और मुझे खुशी है इस बात का कि समाजवादी पार्टी के वचन पत्र का बाभार पिकट करने आये हो न केवल आप बलकि चाएं वो हमारे सिक्षा मित्रों हो रोजगार सेवक हो चाएं उनत्तर हजार वाले हो या और इसी तरह के जितनी भी नौकरियां भार्टी जन्ता पार्टी ने उलजाई या परिच्छा रदगी या कोश्चन पेपर लेक किया समाजवादी सरकार आएगी इन सब का समादान करने का काम हम लोग करेंगे न केवल समादान करेंगे वलकि ग्यारा लाग सरकारी पद खाली है सरकारी नौकरियों के उन ग्यारे लाख पदों को भरने का काम भी समाजवादी सरकार में होगा इदर बीजेपी वाले बहुत घवराए हुए हैं इदर बहुत घवराए हुए हैं बीजेपी के वाले लोग वो अपना चेहरा आएने में नहीं देख रहे हैं वो दूसरों को कह रहे हैं के बारे वज़े उटते हैं ये दूसरों के लिए परिचार कर रहे हैं कि समाजवादी लोग बाराए बज़े उठते हैं ये नौजवान सही कह रहा है जब से बुंदेल खंड के लोगों ने फैसा लिया है कि इतिहास रचेंगे बीजेपी वालों को नींद नहीं आ रही है और बाराए बज़े न बज़े इनके चेहरे देख लो इनके चेहरों पे बाराए बज़ गए के नहीं बज़ गए और रहे बचे जब बोट डालोगे इनके बाराए बज़ा देना इदर बीजेपी वाले बहुत घरगर जाके परचार कर रहे थे सुना होगा आपने घर घर जाके परचार कर रहे थे डोर टू डोर केमपेन कर रहे थे बताओ डोर टू डोर केमपेन कर रहे थे लेकिन जब से माता हो बेहनों ने लाला सिरिंडर इने दिखा दिये गैस के सिरिंडर खाली दिखा दिये इनका डोर टू डोर केम्पेन बंद हो गया अब केम्पेन नहीं हो पा रहा और ये बीजे पी वाले लोग याद कर ले ना इन्होंने कहा था कि हवाई चपल पहनने वाला हवाई जाज पे चलेगा याद है के नहीं याद है और डीजल पेट्रॉल महेंगा करकर के गरीबों को मजबूर कर दिया है गाड़ी ना चलाएं बताओ डीजल महेंगा हो गया के नहीं हो गया और पेट्रॉल सौ के लगमग हो गया के पार हो गया इनकी सरकार बन गई तो आपको पैट्रॉल दो सो रुपए खरीना पड़ जाएगा पैट्रॉल दो सो रुपए बेचेंगे और जो लोग पड़े लिखे हैं वो जानते होंगे ये रासन पहले नौंबर तक दे रहे थे पहले ये तैटा की नौंबर तक रासन देंगे और अब तैकिया इन्होंने के मार्च तक रासन देंगे बताओ बीजेपी वालो मार्च के बार रासन कौन देगा ये जो रासन है ये जो रासन है ये बोर्ट के लिए बोर्ट चाहते हैं इसलिए रासन दे रहे हैं और ये बात अगर मेरी नहीं मानते हो तो इनका घोष्टना पत्रो और इनका वो पढ़ने ना आप जो बजट आया है दिल्ली वाला दिल्ली वाले बजट में रासन का पैसा खतम कर दिया बताओ पैसा खतम कर दिया बजट में के नहीं कर दिया जो लोग बजट में पैसा नहीं रख रहे हैं वो रासन क्या देंगे और रासन केवल इसलिए दे रहे हैं के बोट मिल जाए लेकिन हम समाजवादी लोग आपको कह करके जा रहे हैं याद करना बुंदेल खंड के लोगों गरीवों को कभी घी और सरसों का तेल नहीं मिला था समाजवादियों ने बांट करके दिखाया था इस बार भी अगर हमें गरीवों को रासन से लेकर के अगर उन्हें पौस्टिक हाज कैसे मिले ग्यादियों के तेल का इंतिजाम करना पड़ेगा तो हम लोग इंतिजाम करेंगे और पांट साल नहीं समाजवादी सरकार जब तक रहेगी तब तक गरीवों को रासन देने का काम करेंगे बताओ बुंदेल खंड के लोगों ग्यी केरसे बांटा था सर्सों का पेर बाटा था और जब मैं रथियात्रा पर आया था हमीरफूर हम से पत्कार साथी पूछ रहे थे कि मुंदेल खंड को क्या विसेश करोगे हमने कहा कि अपने किसानों की हम मदद करेंगे और किसानों को सुबधाएं देंगे इधर जो जानकार लोगों होंगे वो जानते होंगे कि बीजेपी के लोग आज खाने का तेल जो है वो विदेश से मंगा रहे हैं ये विदेश से मंगा रहे हैं विदेश से जिनका आप बड़ा बिग्या बंड टीवी पे देखते होगे वो तेल मिलावट का है सरसो के तेल का नहीं है वो मिलावट का तेल खा रहे हैं रिफाइन वाला अगर कोई चीज सुद है सरीर के लिए तो वो हमारा घी है या सुद सरसो का तेल है इदर बताओ सरसो का तेल कहा पहुंच गया है कीमत क्या है ये सरकार ऐसी है अगर हमारा किसान सरसों पैदा करता है तो सरसों की कीमन नहीं दे पा रही है अगर किसान खाद चाता है तो खाद नहीं दे पा रही है D.A.P. अगर उसके जरूरत है तो D.A.P. नहीं दे पा रही है और बोरी अगर खाद की लेवी आया किसान तो बताओ बोरी में से चोरी हो गई के नहीं हो गई इसलिए समाजवादी पार्टी ने तया किया है कि किसानों को, सरसों को लेकर के अगर हमें ज़ादा पैसा देना पड़ेगा सरसों की सई कीमा तो खरीदने के लिए हमें मंडी से लेकर के खरीद केंद खुलवाने पड़ेंगे तो खोलेंगे वहीं तिल की पैदवार कैसे बढ़े दलन की पैदवार कैसे बढ़े हमारे बुंदेल खंड के किसानों के लिए अगर विसेज पैकिज देना पड़ेगा विसेज किसानों की मदद करनी पड़ेगी तो समाजवादी सरकार में उनकी मदद करेंगे और यहीं बस सरसों का तेल पैदा करकर के चाहे कारखाना लगाने के लिए चाहे हमें कारखाना लगाना पड़े हमारे बुन्देल खंड के जितने जिले हैं यह हमारे प्रदेश के सरसों के तेल की समझे का समानान कर सकते है इसलिए चाहे हमें यहाँ पर सरसों के तेल के निकालने के लिए बड़ा कारखाना या उद्योग लगाना पड़े चाहे सो करोड, दो सो करोड, तीन सो करोड देना पड़े हम तीन सो करोड रुपे भी दे करके सरसों के तेल का कार खाना लगाएंगे और वही किसानों को सरसों की सई कीमत दिलाने का काम भी समाजवारी सरकार में होगा जब तक हम किसानों की मदद नहीं करेंगे तब तक हमारा किसान खुशाल नहीं हो सकता ये बीजेपी के लोग किसानों के दुश्मन है बताओ ये जो तीन काले कानून आ रहे थे ये किसानों की खेती छिनने के लिए थे के नहीं थे और साड़े साथ सो किसान आत्म हत्या कर लिया सही दो गया लेकिन सरकार को कोई परवा नहीं जैसे ही चुनाब पंजाब का आया यूपी का आया तीनों कानून बापस ले लिए के नहीं ले लिए मैं ये कहके जाना हूँ बारती जन्ता पार्टी के जो प्रत्यासी है कान पकर करके अगर साथ सो उठक बेठक भी लगाएंगे तब भी हमारा किसान और नौजवान इनको माफ करने वाला नहीं है बताओ किसान भाई और नौजवानों माफ करोगे ने साड़े साथ सो किसान सहीद हो गए और जो कानून लाए थे उससे जमीन छिच जाती अभी जिस तरीके से विदेश से आपका तेल आ रहा है खाने का विदेश से सब चीज़ें आ रही हैं ये विदेश से मंगा करके और कुछ उद्योग पतियों की मदद करकर के हमारे किसानों को मारने की साज़िस थी इसलिए ये चुनाओ नकेवल उत्तपदेश के विकास के लिए है बलकि उत्तपदेश के किसानों को बचाने के लिए है बताओ उत्तपदेश के साथ साथ किसानों को बचाने का काम करोगे का नहीं करोगे हमारे नوجमान जो पढ़ना लिखना चाहते हैं इस बदलती हुई दुनिया में नौकरी और रोजगार करना चाहते है नई नई चीजें आ गई हैं दुनिया में नई नई तरह की पढ़ाई आ गई और अभी जब करोना आया था अगर कहीं कोई मदद कर रहा था तो आपकी समाजवारी सरकार की बनी हुई एम्बूलेंस आपकी मदद कर रही थी वो एम्बूलेंस मदद कर रही थी ये सरकार ना दवाई दे पाई ना इलाज दे पाई ना अस्पतालों में विस्तर दे पाई और ना ही ऑक्सिजन दे पाई नजाने कितने लोगों की जान चली गई अभी तक उसकी गिंती भी सरकार नहीं बता पा रही बताओ करोना के समय पर जान चली गई के नहीं गई जान और ये सरकार अभी भी सुईकार नहीं कर रही है करोना के समय सब कुछ बंद हो गया कारोबार, उद्योग, बजार, सब बन था अगर कोई मेहनत कर रहा था तो हमारा किसान और हमारा गरी खेतों में जाकर के मदद कर रहा था मेहनत कर रहा था अगर किसी ने अर्थवफ़शा बचाई देश को बचाने का काम किया और इस करोना के समय देखा होगा बहुत सारे लोगों को मुवाइल पर पढ़ना पड़ा लैपटॉप जो समाजवादी उने दिया था वो भी भी चला होगा अगर जिस किसी के घर में समाजवादी सरकार में मिला होगा लैपटॉप वो आज भी बंद नहीं हुआ है आज भी चला है और ये जो बाबा जी ने लैपटॉप दिया है किसी को मिला के नहीं मिला तो ये लखनों में किसको बांट रहे थे आपने लखनों में बांटे देखा के नहीं देखा उन्होंने लैप्टॉप भी बाटा लग्रों में उन्होंने स्पार्टफोन भी बाटा बताओ यहां किसी को मिला के नहीं मिला और वो जो टैबलेट बाटी थी वो टैबलेट मिली के नहीं मिली और हमारे बाबा मुखिमन्तरी कभी सोचो क्यों नहीं बाट रहे हैं क्योंकि वो खुछ चलाना नहीं जानते हैं इधर को ये साथ स्मार्ट फॉन चलाने लगे हैं इनको किसी को सिखाने कर नहीं पड़ा बताओ चला लेते हो कि नहीं चला लेते हो और अब तो दुनिया ऐसी बदल गई है कि अगर कोई जानकारी हासिल करना चाहोगे तो बताओ, है जानकारी उसमें के नहीं है अगर कोई सामान खरीदना चाहो तो सावाल मिल जाता है के नहीं मिल जाता है और कई कस्वों में, कई शेहरों में कोई भी चीज मंगाना चाहोगे कोई भी चीज खाना चाहोगे तो बताओ मुबैल से मिल ली के नहीं मिल ली इसलिए समाजवादी पार्टी ने टे किया है कि इस बदलते हुए माहौल में बदलते हुए समय में अगर हमें कम्प्यूटर से जुड़ी हुई नौकरी के लिए नौजवानों को पढ़ादने के लिए साथ साथ उन्हें ट्रेनिंग भी देना पड़ा और 22 लाग हमने कहा है कि नौकरिया नौजवानों को कम्प्यूटर से जुड़ी हुई और आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई देने का काम करेंगे 22 राख और ये कह रहे थे BJP वाले कह रहे थे Digital India बनाएंगे ये BJP वाले कह रहे थे हम Digital India बनाएंगे याद है के नहीं याद है और इनके Digital India में क्या हुआ कोई बताए हमें ये Digital नहीं हुए ये कोई मदद नहीं किये लेकिन अमरीका जैसी बड़ी कमपनी अगर जानकारी करोगे तो वो मुबायल से कंडे भी बेच रही है बताओ कंडे बेच रही क्या नहीं बेच रही है अमरीका की दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी हमारे कंडे खरीद के हमें ही बेच रही डिजिटल इंडिया के भाने वाले लोग बताओ डिजिटल इंडिया कहा है ये लोग हमारी आपकी मदद नहीं करना चाहते ये बड़े बड़े उद्योग पत्यों की मदद करना चाहते है गरीबों की जेज से पैसा निकाल करके अमीरों की तिजोरी भड़ना चाहते है अब यहाल में ही आपने पढ़ा होगा कि आठाइज बेखे होगा आप पैसा लेकर गए उद्योगपती बादा फोड़ के भाग गया करता हो उद्योगपती भागा के नहीं भागा तो बताओ बचाओ उद्योगए उद्योगए प्रदेस को बचाओ गे और अगर नहीं बचाओ ढादा तो प्रदेस G नजाने करτε और हमारे बावा मुख्यमंत्री बावा मुख्यमंत्री अभी तक तो हमें लगता था कह यह कंप्यूटर नी चला पाते हैं इधर पता लगा है स्मार्ट फोन भी नहीं चला पाते तुम्हें लगता है कि वो चला लेते होंगे तो आज के जमाने में आज के जमाने में सोचो इस लिए ये हमारे नौजमान कह रहे थे और बहुत सारे लोग मंचपे भी कह रहे थे कि इस संसा को इनिवर्स्टी तक ले जाने का काम करो अगर किसी समय पर सुपी भावन जी ने संसा खड़ी की है स्रम ऐसे जिसने भी मदद की हो उनके अपने प्रयासों से अपने मेनद से उन्होंने ये खड़ी की है संसा अगर यहां के संसा के लोग और उनके परिबार के लोग अगर चाहेंगे कि नए जमाने के साफ से यहां पे नए कोर्सिस हो जिससे कि हमारे नौजमानों का भाग बन जाए भविस्ट से बन जाए तो अगर इनिवर्स्टी भी बनानी पड़ेगी तो समाजवादी सरकार में इनकी मदद करने का काम हम लोग करेंगे इनिवर्स्टी बनाएंगे जिससे कि हमारे आने वाली पीड़ी का भाग बन जाए हम लोग भाग बनाना चाहते है खोशाली लाना चाहते है उत्तफदेश को आगे बनाना चाहते है ये चुनाव बधाली से खुशाली की तरफ लिए चुनाव है इसलिए आप से निविदन करने आया हूँ समाजवादी की प्रत्यासी है लोधी चंद्वती वर्मा ये राजनीज में पहली बार आई है और पहली बार आपके बीच में चुनाव लड़ रही है बता इनकी मदद करोगे के नहीं करोगे और जो समाजवादी पार्टी ने गोशना किया है कि समाजवादी सरकार बनेगी तो तीन सो यूनिट स्री बिजली मिलेगी किसी को बिल नहीं देना पड़ेगा ये बाबा मुख्यमंद्री कह रहे है कि बिजली का जब से तीन सो यूनिट स्री की है तब से उन्हें करेंट लग गया है और ऐसे उस शोक में चले गए है कि बिजली के कारखाने का नाम नहीं बता पा रहे हैं अरे पतकार साथी हो आप तो कई बार देखे होगे मिले होगे उनसे उन्होंने अगर एक भी बाद बिजली के कारखाने का नाम लिया हो तो बता दो सवाजवादी सरकार थी तो लेलिफपुर में 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मा प्लान लगवाया था बताओ बाबा जी के मुझे कभी सुना 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मा प्लान क्या वो कह सकते हैं 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मा प्लान यह बिजली है कार खाना यहां लगा और कभी यमना पार करकर करके देख लेना वहाँ पर बताओ वहाँ भी लग रहा है 3 in 2, 660 सुपरकिटिकल थफडनल प्लांट और निवेली लिगनाइट कमपनी है यह प्लांट लग जाते तो आज आपको इतना बिजली का बिल महेंगा नहीं देना पड़ता समाजवादी सरकार बनेगी तो 300 इनिटों फ्री होगी होगी इसके साथ साथ किसानों की सिचाइग भी पूरी फ्री होगी एक भी पैसा नहीं देना पड़ेगा समाजवारी सरकार थी तो अपनी माताओं बहनों को हम पांस सो रुपया समाजवारी पेंशन दे रहे थे हमारे बहुत सारे लोग है वो जानते होंगे कि हम लोग बड़ी संख्या में माताओं बहनों को समाजवारी पेंशन दे रहे थे इस बार समाजवारी सरकार बनेगी तो पांसो नहीं देड़ हजार रुपया महीना और साल के अठारे हजार रुपया देने का काम करेंगे इसके साथ साथ हमारी बेटियां पड़ी लिखी बने आगे बढ़े उन बेहनों के लिए कन्या विद्या दर्म जो योजना चलाई गई थी उसमें 36 अजार रुपया देने का काम समाजवारी सरकार में होगा मैलाओं को विसेश पुलिस में भरती या सरकारी उतबरेज में 33 परसाथ उन्हें आरच्छ दे करकε उनको आगे बढ़ाने का काम करेंगे और हमारे किसानों की कोई पैदावार होगी आप जानते होंगे समाजवादी सरकार थी तो मंडियां बन रही थी बड़ी-बड़ी मंडी हर जगे बनी है मंडियां बनाई थी मंडी बनेगी और किसानों की MSP पे खरीदने का इंतजाम होगा जिससे फसल का उन्हें नुक्सान नहीं हो उन किसानों के MSP देने का काम भी समाजवारी सरकार में होगा इसलिए बहुत सारी हमारी पार्टी ने फैसला लिया है जो और सुबधाएं देनी होंगी चाहे सड़क बना करके या और सुबधाएं देनी पड़ेंगी तो आपको कहीं और भागना नहीं पड़ेगा आपको सभी सुबधाएं यहीं मिल जाएंगी आपको दूर नहीं जाना पड़ेगा ऐसा इंतजाम समाजवादी लोग अपनी सरकार में करने का काम करेंगे इसलिए आप सबसे अपील करता हुआ हमारी पार्टी का मैनेफेस्टों पढ़ लेना किसानों, नौजवानों के लिए, महिलाओं के लिए और उत्तबरेश की खुशाली के लिए है ये अगर एक्सप्रेस वे कोई बनाना शुरू किया है, बड़ी बड़ी सडकें तो समाजवादी उने शुरू की थी सडके बनाना और ऐसी सडके बनाई के जरूरत पड़ेगी तो अगर हवाईजाज भी उतारना पड़ेगा सडक पर तो आप हवाई जाज भी उतार लोगे ये समाजवादियों ने इंसदाम किया था ये हमारे परणान मंती जी ये उतरे थे हवाई जाज से ये उनकी देन नहीं थी अगर किसी का फैसला था तो समाजवादियों का फैसला था समाजवादियों की बज़े से ऐसी सड़कें बनी है इसलिए एक्सप्रेज़ वे से बुंदेल खंड के हर जिले को जोडने के लिए अपने किसानों को सुबधाओं के लिए और नौजमानों को बुंदेल खंड छोड़ करके बाहर न जाना पड़े मज़ूरी के लिए नौकरी के लिए उसके लिए यहीं इंतिजाम करेंगे जिससे कि हमारा बुंदेल खंड भी खुशाल हो जाए और अगर खेतों तक पानी पहुचाने के लिए अन्ना जानवनों से बचाने के लिए अगर हमें कोई ठोज फैसा ले करके अगर आगे कदम उठाने पड़ेंगे तो बजट में इंतिजाम करकर के यहां के बुंदेल खंड की जंता की मदद करने का काम करेंगे मुझे याद है सबसे पहले सब समाजवादी सरकार बनी थी 2016 में पानी को लेकर के तिलंगाना के मुख्यवंती जी ने सबसे पहले फैसा लिया था कि जहां पर बड़े बड़े जलासाए है या डैम है या कोई स्थान ऐसा है जहां से पानी घरों में पाइप से पहुँचाए जा सके तो मुझे याद है तेलंगाना के मुख्योंती ने सबस्वे पहले शुरू किया था और उनका देख करके उन्होंने जब प्रिजेंटेशन की मुझे तो मैंने भी फैसा लिया था और यहाँ पर बहुत सारे लोगों को याद होगा मैं खुद आया था और पहला पाई वाटर सप्लाई राट के लिए अगर किसी ने शुरू की थी और राट के छेत में जितने भी गाउं पढ़ें उनको पाई वाटर सप्लाई से पानी पहुंच जाए वो समाजवादी लोगों ने शुरू किया था लेकिन इस सरकार ने बंद कर दिया अगर सूरत से रोष्ट बिजली बनाने के लिए सोलर का बिजली बनाने के लिए अगर बंदेल खंड में कोई जिला नी बचा होगा जहां पर बड़े बड़े बिजली के बनाने के सोलर में पैसा न लगाया हो आप पता कर ले महुवा, लेलित पूर, जहांसी, आपका जिला, जालोन हर जगे सोलर की इनरजी से बिजली बनाने का इंतदाम शुरू हो गया था जितना इंतदाम समाजवादियों ने किया उस से आगे भारती जन्ता पार्टी नहीं बढ़ा पाई समाजवादी सरकार मनेगी, तो और बिजली का उतपादन के लिए चाहे हमें सरकार का पैसा लगाना पड़े, हम लोग लगा करके बिजली को सस्ती और तीन सो यूनिट फ्री करकर के, और किसानों की सिचाई मुफ्त करेंगे, ये समाजवादियों के सरकार में होगा इनी सब्दों के साथ, एक बार फिर, मैं समाजवादी पार्टी के प्रिस्ट्यासी, लोधी चंद्रावती वर्मा जी के सहयोग और समर्थन के लिए बोट मांगने आया हूँ बताओ मदद करोगे के नहीं करोगे, बीजेपी के जहासे में तो नहीं आ जाओगे, बीजेपी के जूट में तो नहीं आ जाओगे, ये जो बीजेपी जगडा लगाती है उसमें तो नहीं आ जाओगे, बताओ चमतकार करोगे के नहीं करोगे, इनको आपने भरपूर इसलिए इस वार इन्हें जीरो करके भेजोगे के नहीं भेजोगे इन्होंने धोका दिया आपको के नहीं दिया इसलिए धोका देने वालों को अपना एक एक बोर्ट दे करके सबक चिकाने का काम करना मैं अपने नौजवानों से कह रहा हूँ कि आपके भागे को आपके सपनों को और आपको पढ़ाई के बार नौकिरी रोजगार मिल जाए उसका इंतजाम समाजवादी लोग करेंगे इनी सपनों के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यबाद बहुत बहुत आवार फिकर करते हैं सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा निव चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुत जाएं